Dear students, अस्सलाम वालेकुम। Class fourth subject EVS। आज का जो हमारा चैप्टर है, चैप्टर नंबर फिफ्थ हम आज पढ़ेंगे, जिसका नाम है changing families. Here are some pictures of families. These are the families of Nimmi and Yasir. ये जो नीचे पिक्चर्स दी गए हैं ये निम्मी और यासर की फैमिली की पिक्चर्स हैं। Let us look at these pictures, talk about what we see and discuss. A new arrival. There is a great excitement in Nimi's family. She has a new baby sister. यहाँ आप देख रहे हैं ये पिक्चर में, ये निमीज़ की, निमी जो है उसकी फैमिली है। तो निमी की फैमिली में बहुत खुशियाँ ही खुशियाँ आई हैं, क्योंकि उसकी फैमिली में एक नया मेंबर आया है। कौन आया है? एक उसकी छोटी बहन पैदा हुई है, ठीक है, उसकी छोटी बहन पैदा हुई है, तो उसकी फैमिली में एक नया मेंबर आया है, ठीक है। ये उसकी छोटी में आप ये देख रहे हैं पिक्चर में, ये उसकी छोटी बहन है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे उसकी छोटी बहन है, ये उसकी माँ ने उठाई हुई। तो इसकी फैमिली में एक नया मेंबर आया है, ठीक है। Who were the member of Nimi's family before the arrival of her baby sister? तो इसका, इसकी जो छोटी बहन आई है इसकी फैमिली में, उससे पहले इसकी फैमिली में कौन-कौन थे? तो इसकी दादी थी, निम्मी थी, उसके पापा और मम्मा थी, ठीक है, उसका भाई था। अब उसकी फैमिली में कौन आ गया है? उसकी छोटी बहन, ठीक है। How many members are there in Nimi's family now? अब ये क्वेश्चन यहाँ पे पूछ रहा है कि फैम के निम्मी की फैमिली में अब कितने मेंबर हो गए। तो इसकी फैमिली में पहले आप ये देखते हैं कि इसकी फैमिली में कौन-कौन था। निम्मी खुद थी, उसकी दादी थी, उसका आ, पापा था, मम्मा उसकी थी और उसका एक छोटा एक उसका भाई था, और अब उसकी फैमिली में एक बहन आ गई है, ठीक है। यासर फादर्स, अब ये दूसरी फैमिली है, ये है यासर की फैमिली। अब देखेंगे हम यासर की फैमिली में कौन सी चेंज आई है। Yasir father's father received a letter from his office. The letter said that he was being promoted and would have to move to another city. तो अब यासर का जो बाप है उसको एक लेटर मिली जिस पे ये दिखाया गया कि उसके जो फादर हैं उनकी प्रमोशन हो गई। तो उसकी फैमिली में ये सुनते ही बहुत खुशियाँ ही खुशियाँ आ गई। पर एक वहाँ पे थोड़ा सा उनको दुख भी हुआ। दुख इस बात का क्योंकि उन्हें अपनी सिटी को छोड़ के दूसरी सिटी में जाना पड़ा। When Yasser father showed the letter to his family, how do you think the different member would have to felt? तो जब यासर की फैमिली ने, यासर के फादर ने अपनी फैमिली को ये लेटर दिखाई तो उसके जो फैमिली मेम्बर्स थे उन सब में हलचल मच गई। कोई पैकिंग करने शुरू हो गए, कोई क्या कोई क्या, तो उनमें हलचल पैदा हो गई। What will change Yasser family after his father transfer? तो जब उसके बाप की ट्रांसफ़र हुई हुई तो उसकी फैमिली में कौन कौन सी चेंजेस आई? Who from Yasser family will live with his father at the new place? Yasser के बाप के साथ नई जगह पे उसके साथ रहने के लिए वहाँ पे कौन कौन गया? Which school will Yasser go to now? Will he have new friends? तो यासर अब कौन से स्कूल में गया और वहाँ पे उसके फ्रेंड्स कौन कौन से उसके फ्रेंड बने? तो यासर के जब उसके बाप की ट्रांसफ़र हुई दूसरी सिटी में तो उसके साथ उसकी यासर की माँ और यासर खुद गया। उसके जो ग्रैंड फादर ग्रैंड मदर थे वो उधर ही रहे, ठीक है। अब आगे इसी के क्वेश्चन पूछ रहे हैं। Has anybody in your family move to a new place because of work? आपकी जो फैम जो फैमिली है उसमें से कोई आदमी दूसरी जगह पे काम करने के लिए गया है? What do you feel about this change? आप उस चेंज के बारे में क्या आ, बताओगे हमें? Is there anyone in your class or school who has to come to your school from another place? So if so talk him to or her. अगर कोई आपके स्कूल में दूसरी जगह से आपके स्कूल में आया हो तो उसको उससे आप बात कीजिए, ठीक है। तो ये इसके क्वेश्चन हैं। Where has she or he come from? वो कहाँ से आया है? और what was his or her old school like? उसका जो पुराना स्कूल है वो कैसा था? What does he or she find different here? उसको उस स्कूल में उस और इस स्कूल में डिफरेंट क्या चीज़ लगी? Does he or she like the change? क्या उसको कोई चेंजेस दिखाई दी पुराने वाले स्कूल में या इस नए स्कूल में? It's a wedding. अब ये आ गई थर्ड जो है थर्ड फैमिली के बारे में हम आप पढ़ेंगे। थर्ड फैमिली किसकी है?
मॉर्फोज की, ठीक है? There is a great joy in Marfa's home today. Her elder cousin brother is getting married. अब ये मार्फाज का मॉर्फाज की फैमिली है, क्योंकि उसके जो बड़े वाले कज़न हैं उनकी शादी हो रही है। ये आप देखो, ये दुल्हन है, ये घूंघट में है और इधर इसको अच्छे से सजाया जा रहा है, ये घूंघट में है। फिर ये घर के अंदर इनकी एंट्री हो रही है दुल्हन की और ये फिर उसके बाद खाने पीने का काम जारी है इनकी फैमिली में। तो ऑटोमेटिकली जब किसी घर में शादी होती है तो उधर भी चेंज आती है और जिस घर घर से दुल्हन आती है उधर भी चेंजेस होती हैं, क्योंकि वहाँ से एक आदमी कम हो जाता है और जिस घर में दुल्हन आती है वहाँ एक आदमी की एंट्री हो जाती है तो फिर वहाँ पे चेंजेस आती हैं, ठीक है। My family yesterday today tomorrow. अब हमारी फैमिली में हम देखते हैं कि येस्टरडे यानी जो कल था या टुडे आज और टुमारो यानी आने वाला कल, तो इनमें क्या क्या हम देखते हैं चेंजेस होती हैं। All family change in some way or the other because of different reason. Has your family change too? हर जो फैमिली होती है उसमें क्या होती है, चेंजेस आती हैं, क्योंकि आ, कुछ रीज़न की वजह से चेंजेस आती हैं। कि आपकी फैमिली में भी ऐसा होता है? Ask your grandmother or grandfather how many members were there in their family when they were of your age. आप अपने दादा और दादी से पूछिए जब वो आपकी एज के थे तो उनकी जो फैमिली थी उनमें चेंजेस आती थी या नहीं। Then draw a family tree in your notebook of their family when they were young. तो आपको क्या करना है, फिर एक ड्राइंग करनी है, आपको एक फैमिली ट्री ड्रा करना है अपनी नोटबुक पर, जिस पे आपको बताना है कि जब आपके दादी दादा यंग थे उस टाइम का आपको उसमें शो करना है कि क्या क्या चेंजेस थी। Can you see yourself, your brother or your sister, your mother or your father anywhere in this family tree? आप उनमें आ, क्या दिखा आपको दिखाना है, आपकी माँ भाई बहन सब आपको फैमिली ट्री में दिखाने हैं। Now draw a family tree of your present family in your notebook. और आपको जो प्रेजेंट फैमिली आज की आपकी फैमिली है बच्चों, आपको वो भी ड्रा करनी है। आपको पहले एक फैमिली ट्री बनाना है जिसमें आपको अपनी दादी दादा और आपके अंकल वगैरह उस फैमिली में शो करने हैं, और दूसरा आपको आज की प्रेजेंट फैमिली जो आपकी है आपको वो शो करनी है, उसका आपको एक फैमिली ट्री बनाना है, ठीक है। Can you see yourself anywhere in this family tree? Who are the member of your family today? Where you are grandparents? ठीक है, तो आपको दिखाना है कि आपकी फैमिली मेम्बर में कौन-कौन लोग हैं और आपके ग्रैंड जो पेरेंट्स हैं वो आपके साथ आज रह रहे हैं या नहीं रह रही, ये सब चीज़ें आपको दिखानी हैं। तो बच्चों आपको हम्म, क्या करना है कि चेंजेस दिखानी है फैमिली में आपको, जैसे हमने देखा यासर की फैमिली में, निम्मी की फैमिली में और मारफाज की फैमिली में आपको चेंजेस दिखाई दी। इसी तरह आपको अपनी फैमिली के बारे में भी ऐसे ही डिस्कस करनी है, ठीक है। आपको एक फैमिली ट्री बनाना है, प्रेजेंट भी और पास्ट भी, ठीक है। तो इसी के साथ आज का जो हमारा चैप्टर है यहीं पे ख़त्म होता है। अल्लाह हाफिज़।